नौरादेही अभयारण्य से सुकून देने वाली खबर आई है। अभयारण्य की बाघिन एन वन ने दो शावकों को जन्म दिया था। जंगल में लगे कैमरे ने बाघिन एन वन राधा को उसके दो नवजात शावकों के साथ कैद किया है। वन विभाग के मुताबिक राधा कुछ दिन से अपने पुराने स्थान से हटकर विचरण करती नजर आ रही थी। बाघिन की सुरक्षा का खास ध्यान रखते हुए वन मंडल अधिकारी सुधांशु यादव के नेतृत्व में टीम गठित करते हुए उसकी निगरानी की जा रही थी। जब बाघिन घने जंगल में जाने लगी तो चंदा हथनी की सहायता से उसकी देखभाल की गई। वन विभाग के अमले के मुताबिक उम्मीद थी कि 5 नवंबर तक राधा मां बन जाएगी। हुआ भी वहीं 5 नवंबर को सुबह बाघिन एन वन राधा ने दो नन्हे शावकों को जन्म दिया। राधा दूसरी बार मां बनी है। इससे पहले भी दो शावक हुए थे। शावकों के जन्म के बाद वह आराम करते देखी गई। इसकी पुष्टि स्वयं अनुश्रवण टीम ने फोटो लेकर की। नौरादेही वन मंडल अधिकारी सुधांशु यादव ने बताया कि शावकों के जन्म के बाद बाघिन व शावक दोनों स्वस्थ हैं। उनके आसपास क्षेत्र की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। शावक होने से अभ्यारण्य कर्मचारियों में हर्ष का माहौल है। बाघिन को परेशान न करने के उद्देश्य से उसके ज्यादा पास से देखने की कोशिश नहीं की गई। वह अभी घनी झाड़ियों में है, इसलिए दो शावकों की ही पुष्टि हो पाई है। बाकी अनुमानित शावकों की खोज की जा रही है। TIME8MADHYAPRADESH के लिए सागर से विष्णु सोनी की रिपोर्ट। नौरादेही अभयारण्य से सुकून देने वाली खबर आई है। अभयारण्य की बाघिन एन वन ने दो शावकों को जन्म दिया था। जंगल में लगे कैमरे ने बाघिन एन वन राधा को उसके दो नवजात शावकों के साथ कैद किया है। वन विभाग के मुताबिक राधा कुछ दिन से अपने पुराने स्थान से हटकर विचरण करती नजर आ रही थी। बाघिन की सुरक्षा का खास ध्यान रखते हुए वन मंडल अधिकारी सुधांशु यादव के नेतृत्व में टीम गठित करते हुए उसकी निगरानी की जा रही थी। जब बाघिन घने जंगल में जाने लगी तो चंदा हथनी की सहायता से उसकी देखभाल की गई। वन विभाग के अमले के मुताबिक उम्मीद थी कि 5 नवंबर तक राधा मां बन जाएगी। हुआ भी वहीं 5 नवंबर को सुबह बाघिन एन वन राधा ने दो नन्हे शावकों को जन्म दिया। राधा दूसरी बार मां बनी है। इससे पहले भी दो शावक हुए थे। शावकों के जन्म के बाद वह आराम करते देखी गई। इसकी पुष्टि स्वयं अनुश्रवण टीम ने फोटो लेकर की।
नौरादेही वन मंडल अधिकारी सुधांशु यादव ने बताया कि शावकों के जन्म के बाद बाघिन व शावक दोनों स्वस्थ हैं। उनके आसपास क्षेत्र की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। शावक होने से अभ्यारण्य कर्मचारियों में हर्ष का माहौल है। बाघिन को परेशान न करने के उद्देश्य से उसके ज्यादा पास से देखने की कोशिश नहीं की गई। वह अभी घनी झाड़ियों में है, इसलिए दो शावकों की ही पुष्टि हो पाई है। बाकी अनुमानित शावकों की खोज की जा रही है। TIME8MADHYAPRADESH के लिए सागर से विष्णु सोनी की रिपोर्ट।